हेलो नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं ऑलवेज न्यू मूवी अपडेट्स। आज इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूँ बिग बॉस के बारे में और बिग बॉस से रिलेटेड न्यूज़ के बारे में। घर के अंदर स्टार्टिंग में जिन्हें सबसे ज़्यादा आप कह सकते हैं लोग पसंद कर रहे थे वो थे Eijas khan. Eijas khan एक ऐसे कंटेस्टेंट थे जिन्होंने अपने मुद्दों को बिल्कुल स्ट्रांगली रखा है, जहाँ पर लड़ने की ज़रूरत है वहाँ पर लड़े भी हैं, लेकिन बीच में उन्हें शो छोड़ करके जाना पड़ा उनके कुछ बाहर के काम को लेकर के, उनकी movies और वेब सीरीज़ की शूटिंग को लेकर के। लेकिन जब वो बाहर आए, उनके प्रॉक्सी बनकर के घर के अंदर देवलीना आई थी, लेकिन देवलीना भी घर से बेघर हो गई और वहीं पे Eijas khan का जो फिनाले का सफ़र था वो ख़त्म हो गया था। Eijas khan ने कुछ स्टेटमेंट भी दी थी कि वो घर में तो आना चाहते थे, लेकिन क्योंकि अगर वो आते भी तो उन्हें पहले क्वारंटीन रहना पड़ता, तो उनके पास उतना समय नहीं होता कि वो घर के अंदर दोबारा से अपनी गेम उस तरह से खेल पाए जैसे वो पहले खेल रहे थे। तो अब हमने देखा कि कल विनर भी अनाउंस हो गया, rubina Dilaik, जहां पे rubina Dilaik को दुनिया भर की कॉन्ग्रेचुलेशन मिल रही है, वहीं बिग बॉस के कंटेस्टेंट भी उन्हें बधाई दे रहे हैं, कंटेस्टेंट दे रहे हैं, कॉन्ग्रेचुलेशन उन्हें कर रहे हैं। तो वहाँ पे अगर हम बात करें तो Eijas khan ने भी कुछ लिखा है। उन्होंने हाल ही में कुछ ही मिनट्स पहले लिखा, what a journey, honoured that I was part of it, congratulations Rubina Dilaik ji, well deserved. और यहाँ पे कहीं ना कहीं उन्होंने सारे शिकवे गिले जो भी थे उन्हें दूर करते हुए ये सब बातें कही हैं। हालांकि हमें जब वो घर के बाहर गए थे स्टार्टिंग में तब कुछ वाक्य कहते हुए नजर आए थे, जैसे कि rubina कैरेक्टर निभा रही है, rubina घर के अंदर रियल नहीं है, या फिर इस तरह की बातें। वो मुझे लगता है इसलिए की थी ताकि घर के अंदर वो दोबारा आए, ये सोच रहे थे वो कि मैं दोबारा शायद घर के अंदर जाऊँ। लेकिन अब जब बिग बॉस ख़त्म हो चुका है तो शायद kadvaht सारी की सारी Eijas khan भूल चुके हैं और उन्होंने बातें कह दी है, कॉन्ग्रेचुलेशन कर दिया है rubina Dilaik को ट्विटर पे आकर के। वहीं rubina ने भी बिल्कुल अच्छे से रिप्लाई किया है। उन्होंने लिखा है thank you, smile faces दिए हैं और नमस्कार किया है। तो यहाँ पे बिल्कुल साफ है कि बिग बॉस की बातें जो होती है वो बिग बॉस के घर में ही रह जाती हैं। ये सलमान खान भी कहते हुए नजर आए थे और कहीं ना कहीं अब कंटेस्टेंट भी उस बात को फॉलो कर रहे हैं। हालांकि कुछ कंटेस्टेंट को छोड़ करके, जैसे कि जैस्मिन है, आप मेरी पहले की वीडियो देखें जिसमें मैंने बताया है कि जैस्मिन ने क्यों अभी तक rubina को कॉन्ग्रेचुलेट नहीं किया है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो उस वीडियो को ज़रूर देखें, क्योंकि सभी के सभी लोग कॉन्ग्रेचुलेट कर रहे हैं, लेकिन जैस्मिन भसीन ने अभी तक कॉन्ग्रेचुलेट नहीं किया है। शायद हो सकता है कि वीडियो जब तक अपलोड हो तब तक कर दिया हो, लेकिन अभी तक तो नहीं किया है। Latest update जानने के लिए सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।